इसमें मुझे ये चेनी डालनी है और ये दूद ये स्टाबरी डालनी सारी इसमें डाल दी चेनी डाल दी तो चमच और ये डाल दी अब हम इसको करेंगे क्रेंट ये वीवर्स दूद डाल दी और अब मैं करती है इसको क्रेंट और वीवर्स ये हो गया हमारा शेक तयार हम यमी इसमें हलका सा आपने काला नमक डाल लेना है हस्बे जाइका और नीबू निचोड़ लो हस्बे जाइका बर्फ मैंने नहीं डाली क्यूंके ये स्टाबरी फ्रीज हुई हुई थी और दूसरे दूद भी फ्रीज में था हिव है इवर्यों कई लगी मेरे शेक कैसा लगा जरूर बता येगा आप इसको गानिश करने के लिए इस्मे पोडिए धनिया सारा में डालके पिर इसकी प्रिक्पाण और ये लगने लगा है इसमेप बोदीना लिवर्स ये बताऊँ ये वो बोदीना है जिसकी मैंने अभी आपको एक वीडियो शेर की थी फ्रिश फ्रिश ले किया ही इसको मैं ये लग किया ये हमारा हो गया गिलास टेयाद और रिवर गिलास से क्या होता है वो भी रमजान के महीने में, ये देखिये, ये जग है, मेरी बीटी कैसी लगी ज़ी जानेगा कॉमेंट में, अबना बहुत ख्यार रखियेगा, हैपी रमजान, अल्ला हाफीज, स्टोबरी की ट्रे में स्टोबरी का जूस, वाटा कम, अल्ला हाफीज, ये देखिये भी बस, अब सही हुआ है, अब पका पका ला हाफीज,